ओके, जय हिंद साथियों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है बच्चों आप सब बहुत अच्छे होंगे। आपने अपने सीटेट का रिजल्ट आंसर की यहाँ पे चेक कर लिया होगा। यहाँ पे कुछ समस्याएं आ रही हैं, उन समस्याओं पे बात करेंगे और देखेंगे कि आप कैसे यहाँ पे चेक कर सकते हैं। और एक प्रॉब्लम ये भी आ रही है बच्चों कि यहाँ पे क्वेश्चन आईडी मिसमैच हो रहा है, मतलब मैच नहीं कर रहा है। और एक और समस्या ये आ रही है कि हम आंसर की में इंग्लिश या हिंदी या संस्कृत का कौन सा विकल्प चेक करें, तो सब पे बात करेंगे। पहला पॉइंट नंबर वन बात करते हैं। पहली बात ये करते हैं कि बच्चों ये हमारा जो क्वेश्चन आईडी है ये क्या है, तो अगर आप देखेंगे तो ये क्वेश्चन यहाँ से शुरुआत हो रहा है, ये आंसर की, ठीक है। पहला है सीडीपी पेपर वन और पहला ही क्वेश्चन आईडी 46 है। इसका क्या मतलब, मेरा क्वेश्चन नंबर वन कहाँ गया? क्या अगर मैं इसको चेक करता हूँ तो आंसर की मैं 46 मिलाऊंगा? तो बिल्कुल नहीं, आपको इससे कुछ लेना देना नहीं है। जिन्होंने क्वेश्चन बनाया उनके लिए क्वेश्चन आईडी है कि वो कैसे पेपर चेक करेंगे, उनका मसला है, ठीक है। आपको इससे कुछ नहीं करना। आप यहाँ देखिए सब्जेक्ट सीडीपी है, सीडीपी का ये पहला क्वेश्चन गिवन है, तो ये आपका पहला क्वेश्चन होगा सीडीपी का, ठीक है। ये आपका पहला क्वेश्चन होगा। आपको सीधे यहाँ पे आ जाना है कि आपने रिस्पॉन्ड क्या किया, आपने आंसर वन दिया है। समझ में आ गई बात। ये आपका क्वेश्चन नंबर टू है, क्वेश्चन नंबर टू ये है और क्वेश्चन नंबर टू का आपने आंसर क्या दिया है, आपने आंसर थ्री दिया। इसी प्रकार से आपको इससे कुछ लेना देना नहीं है बच्चों। ये आपका क्वेश्चन नंबर थ्री है और इसका आपने आंसर क्या दिया है, इसका आपने क्वेश्चन नंबर फोर दिया है, ठीक है। ये तो बात हो गई क्वेश्चंस की। अब हम एक बार बात कर लेते हैं कि हम मैच कैसे करेंगे। तो आपने ये ये तो आपको मिल गया होगा, ठीक है, इसका आंसर की मिल गया होगा। मैं आपको बताता हूँ आपको मैच कैसे कराना है। आप प्लीज़ सावधानी से, से मैच कराइएगा। मैं खुद कई बार परेशान हो गया था कि मसला क्या है। आप ध्यान दीजिएगा कि आपका ये पेपर वन है जो कि नौ बज के तीस मिनट यानी कि सुबह शिफ्ट में हुआ था और उनतीस तारीख को आपका पेपर हुआ था, ठीक है। अब आप यहाँ पे देखिए, आपने पहले क्वेश्चन का आंसर क्या दिया, एक, ध्यान में रखिए एक तीन, और नेक्स्ट देखिए आपने क्या दिया है, चार, ठीक है। लो मैं ही भूल गया, ठीक है। तो यहाँ पे आपने क्या दिया था, एक तीन और चार, ठीक है। आपने पहले का आंसर एक दिया था, दूसरे का तीन दिया था, तीसरे का चार दिया था, ठीक है। आपने ये चीज़ें नोट कर लेनी है। आप एक कॉपी बनाइए, कॉपी पे one two three four five यहाँ से तीस तक लिख लीजिएगा, क्योंकि तीस सीडीपी के तीस क्वेश्चन होते हैं, तो आपने तीस तक लिख दिया। अब पहले का आंसर आपने वन दिया था, दूसरे का आपने तीन दिया था और तीसरे का आपने आंसर चार दिया था, ठीक है। इस प्रकार से आपको नोट कर लेना। अब आइए चलते हैं हम आंसर की की तरफ। बच्चों आ गए हम यहाँ पे आंसर की की तरफ। आंसर की पे आने के बाद बहुत सावधानी से ध्यान से आप पहले एक बार डेट मैच कर लीजिएगा, मॉर्निंग शिफ्ट है, ठीक है। तो आपने पहले का एक, दूसरे का तीन, तीसरे का चार आपने जो आंसर दिया था, वो बच्चों बिल्कुल सही दिया था, एक तीन चार यहाँ पे सही दिया था। तो आपने इस तरह से मिला लेना है। अगर आप देखेंगे आंसर की में तो आपके तीस प्रश्न सीडीपी के हैं, ठीक है बच्चों, तीस प्रश्न यहाँ पे सीडीपी के रहेंगे, तो तीस प्रश्न आप मिला लेंगे। अच्छा, कहीं कहीं आंसर की में आप देखेंगे ऐसे दो विकल्प दिए हैं, मतलब आपने एक और चार में से अगर कोई भी एक चुनाव किया है तो वो आपका सही है। बात समझ में आ गई? चलिए उम्मीद करते हैं बात समझ में आ गई। दूसरा सवाल क्या है बच्चों, दूसरा आपका मसला ये आ रहा था कि हम हिंदी और इंग्लिश या फिर संस्कृत जो भी लैंग्वेज पेपर है उसको हम कैसे हल करें। तो चलिए देखिए, पेपर अगर हम वन की बात करें, ठीक है, पेपर वन की बात करें तो एक से लेकर तीस तक ये आपका सीडीपी है, इसमें आपको कुछ भी नहीं देखना है, ठीक है, ये आपका सीडीपी है। फिर इकतीस से लेकर साठ तक ये आपका मैथ है, इसमें भी आपको कुछ नहीं करना है। फिर इकसठ से लेके नब्बे तक ये आपका ईवीएस है, इसमें भी आपको कुछ नहीं करना है। इसमें line by line one two three four ये लाइन बाय लाइन मैच होगी, इसमें कोई दिक्कत नहीं। समस्या कहाँ आएगी, इक्यानवे से। तो चलिए हम देखते हैं समस्या कहाँ है, इक्यानवे। अब समस्या ये है कि आपको यहाँ पे कहीं इक्यानवे दिया नहीं रहेगा, आपको बहुत ध्यान से चलना पड़ेगा। इक्यानवे से आपका शुरू होता है लैंग्वेज पेपर बच्चों, ठीक है, इक्यानवे से आपका लैंग्वेज पेपर शुरू होता है, ठीक है बच्चों। यहाँ पे आइए तो देखेंगे अभी भी आपकी ईवीएस की क्लास यहाँ पे, सॉरी ईवीएस की आंसर की चल रहे हैं, ईवीएस का ही रिस्पॉन्स चल रहा है। आप नीचे आइए, नीचे आइए, यहाँ पे तो बिल्कुल मत जाइए, ऐसा नहीं क्वेश्चन आईडी सोलह का कोई मतलब ही नहीं है, इसका कोई मतलब नहीं है। आप नीचे आइए, नीचे आइए, आप नीचे आएंगे तो जहाँ से आपका लैंग्वेज शुरू होगा वहाँ पे आपको लिखा रहेगा, ठीक है। यहाँ पे आ गया, आइए आइए, चलते हैं, कोई बात नहीं, अच्छी बात है, अच्छी बात। आपका यहाँ पे लिखा रहेगा कि कहाँ से आपका लैंग्वेज, यहाँ पे आ गए, देखिए यहाँ पे लिखा है आपका साफ तौर पे हिंदी लैंग्वेज इक्यानवे से लेके नीचे और भी जाएंगे, लैंग्वेज वन आपका हिंदी है। अब आंसर की में जो आप चेक करेंगे तो हिंदी, ध्यान देखिए, हिंदी का जो चेक करेंगे वो इक्यानवे नंबर पे चेक करेंगे। समझ में आ गई बात, आपका हिंदी का इक्यानवे नंबर चेक होगा। जैसे इक्यानवे नंबर, अब ये क्वेश्चन आईडी तो भूल जाइए, ये आपका इक्यानवे नंबर का सवाल है, यहाँ से शुरू करेंगे तो इक्यानवे पे आपने क्या जवाब दिया, दो जवाब दिया, ओके ठीक। उसी प्रकार से ये आपका बानवेवां नंबर क्वेश्चन है, बानवे पे आपने एक जवाब दिया, दो एक, तिरानवे आपने चार दिया, दो एक चार, ये आपने तीन जवाब दिए हैं, ठीक है। ये तीन जवाब कौन से दिए थे, इक्यानवे, बानवे और तिरानवे के आपने तीन जवाब दिए हैं, दो एक चार। अब आंसर की में चलते हैं। आंसर की में जब भी आप आइए आंसर की में डेट जरूर मिला लीजिएगा, ठीक है। तो हम चलेंगे सीधा यहाँ पे आइए, देखिए सीडीपी तो आपने कोई दिक्कत नहीं, ठीक है, मैथ में भी आपकी कोई दिक्कत नहीं, ईवीएस में आपकी कोई दिक्कत नहीं। आप आएंगे लैंग्वेज, तो आप देखेंगे इक्यानवे पर इंग्लिश है, हमको इससे लेना देना नहीं है क्योंकि इक्यानवे पे हमारा हिंदी था तो हम इसको छोड़ेंगे, खलास टाटा बाय बाय। हम आएंगे इक्यानवे पे मेरा क्या था भाई, इक्यानवे पे मेरा हिंदी था, ठीक है। तो ये देखिए बात वही है फिर से, इकतीस की सॉरी उनतीस की पेपर इक्यानवे पे हिंदी कहाँ है बच्चे, यहाँ पे, हाँ इक्यानवे पे हिंदी कहाँ है मेरा, देखिए इक्यानवे के नंबर पे हिंदी कहाँ है, ये रहा, ठीक है। इक्यानवे नंबर पे मेरा हिंदी यहाँ से शुरू होता है, ठीक है, इक्यानवे नंबर पे, ठीक है। तो हि-, दो एक और चार, हमने क्या आंसर दिया था, दो एक और चार इसका सही विकल्प होगा, हमें यहाँ से देखना, ठीक है। इक्यानवे बानवे तिरानवे हिंदी आगे लिखा होगा, इक्यानवे पे हिंदी, ध्यान रखिएगा, ठीक है बच्चों। देखिए यहाँ से बात की जाती है, हिंदी इक्यानवे से, इक्यानवे से शुरू है, ठीक है। तो हिंदी कहाँ है, इक्यानवे से, हिंदी इक्यानवे लिखा है तो आप वहाँ पे चेक करिएगा। आंसर है दो, बच्चे ने रिस्पॉन्स दिया है दो एक और चार, ठीक है। और आंसर की में भी यही है, आंसर की में भी यही है, दो एक और चार, यही इसका सही आंसर, बच्चे ने मतलब सही आंसर दिया। तो यहाँ तक बात समझ में आ गई। अब आइए चलिए, अब यहाँ से इक्यानवे से लेकर, इक्यानवे से लेकर कहाँ तक चेक करेंगे आप, आप इक्यानवे से लेकर, इक्यानवे से लेकर चौरानवे छियानवे एक सौ बीस तक, ठीक है। आप एक सौ बीस तक आंख बंद करके चेक कर लीजिए, ये आपका है। इक्यानवे से लेकर एक सौ बीस तक आपका हिंदी है, आंख बंद करके चेक कर लीजिए। ओके, बात समझ में आ गई। चलिए अब हम चलेंगे इंग्लिश पे, ठीक है बच्चों, इंग्लिश हमें चेक करना है, ठीक है। तो इंग्लिश पे याद रखिए, आप इंग्लिश पे आएंगे तो फिर आपको इक्यानवे इंग्लिश हमें मतलब ही नहीं है भैया, हम एक सौ बीस तक चेक कर चुके हैं। अब हमारा जो इंग्लिश होगा बच्चों वो हमारा यहाँ से शुरू होगा, ये देखिए ये रहा, कहाँ गया एक सौ इक्कीस कहाँ है, ये रहा। यहाँ से आप नीचे मस्त डेढ़ सौ तक चेक कर लीजिए, कोई समस्या नहीं। ओके, तो इंग्लिश आप कहाँ से एक सौ इक्कीस से चेक करेंगे। आपने एक ये नब इक्यानवे से लेके एक सौ बीस तक आपने हिंदी चेक कर लिया, जो भी आपका वहाँ पे पेपर देना था, और एक सौ बीस से आप सेकेंड लैंग्वेज जो भी आपका था वो चेक कर ले। इंग्लिश ये ऊपर का छोड़ दीजिए, ये ऊपर का आप नहीं चेक करेंगे, आप यहाँ से चेक कर लीजिए। अब यहाँ से आइए एक बार अगर आंसर देखें कि बच्चे ने सही दिया कि गलत दिया, तो एक सौ इक्कीस का एक तीन दो तीन, एक तीन दो तीन, ओके। मैं भी आप चलिए नीचे चलेंगे, नीचे देखिए अब एक सौ बीस तक तो आपको कोई दिक्कत ही नहीं है। एक बार फिर से मैं रिपीट कर दूँ, इससे हमें कोई मतलब नहीं है, ठीक है। आप नीचे ही आएंगे, देखिए सौ से एक सौ पाँच हिंदी, अब यहाँ से सौ शुरू होता है, ये क्वेश्चन नंबर सौ है हिंदी का, हिंदी का क्वेश्चन नंबर सौ, इसको बहुत ध्यान से देखिएगा, हिंदी का क्वेश्चन नंबर सौ है, ठीक है। चलिए और नीचे चलते हैं, और नीचे आएंगे तो फिर देखिए हिंदी का क्वेश्चन नंबर सौ, हिंदी का क्वेश्चन नंबर एक सौ छः से एक सौ बीस, एक सौ छः से एक सौ बीस तक हिंदी में, ये देखिए कितना साफ लिखा है, हिंदी आपका एक सौ छः से एक सौ बीस तक है। अब यहाँ पे एक सौ बीस तक हिंदी रहेगा। अब जब आप आएंगे एक सौ इक्कीस पे, अब आइए आ गए आप, देखिए एक सौ इक्कीस से लेके एक सौ अट्ठाईस तक क्या है, इंग्लिश लिखा है ना, इंग्लिश लिखा है ना बच्चों, इंग्लिश एक सौ इक्कीस। अब आइए एक सौ इक्कीस से चेक करेंगे आप, ठीक है बच्चों, एक सौ इक्कीस से, ठीक है बच्चों समझ में आ गई, एक बार मिला लेते हैं। तो एक सौ इक्कीस का इस बच्चे ने क्या जवाब दिया, एक सौ इक्कीस का इसने कहा है तीन और नीचे तीन, और इस बच्चे ने दिया जवाब दिया तीन तीन दो, ठीक है। इस बच्चे ने तीन तीन दो दिया, मतलब एक सौ इक्कीस, एक सौ बाईस, एक सौ तेईस, इसने जवाब दिया तीन तीन दो, जवाब दिया है। आंसर की में क्या है बच्चों, आंसर की में आप सीधे एक सौ इक्कीस से चेक करेंगे, ठीक है। एक सौ इक्कीस, तीन तीन दो उसने जवाब दिया था, लेकिन यहाँ पे क्या है, यहाँ उसने जवाब दिया था तीन तीन दो, ओके, लेकिन यहाँ पे आंसर में है एक तीन दो, मतलब उसने जवाब दिया तीन तीन दो, यानी कि उसका ये वाला सवाल जवाब गलती हो गया, यानी कि ये सही होगा। तो इस प्रकार से आप आ, मैच कराएंगे, ठीक है। अब आप मैच कैसे कराएंगे, मैं आपको इसका एक एग्जांपल देता हूँ, आसान तरीका मैं बताता हूँ कि आप कैसे अपने मार्क्स को मैच करा सकते हैं, ठीक है, बहुत मुश्किल नहीं। आप ये आपकी नोटबुक हो गई, ठीक है। आप यहाँ पे का, एक काम करेंगे, यहाँ पे आप तीन लाइन खींच दीजिएगा, ओके, यहाँ पे तीन लाइन खींच दीजिएगा, ठीक है, तीन लाइन ऐसे, मतलब तीन बॉक्स बना लीजिएगा, ठीक है, ओके। फिर आप यहाँ पे नंबर डाल दीजिएगा one two three four five six, यहाँ से तीस तक डाल दीजिएगा, तीस तक, ओके, तीस तक यहाँ पे डाल दीजिएगा। ये आपका हो जाएगा सी डी पी, ये आपका हो जाएगा सी डी पी का, ठीक है। ये आपका हो जाएगा मैथ का, सॉरी सी एक, ये ऐसे बना लिया, ये एक पेज में हो गया, ठीक है। अब आपने जो रिस्पॉन्ड किया, जैसे यहाँ पे आपने रिस्पॉन्ड किया है दो, तो आप इसके सामने लिख दीजिएगा दो। यहाँ पे आपने रिस्पॉन्ड किया है तीन, तो आप यहाँ पे लिख दीजिएगा तीन, ओके, यहाँ पे आपने तीन लिख दिया, ठीक है बच्चों, एक सेकेंड, यहाँ पे आपने तीन लिख दिया, ओके। आपने नेक्स्ट मान लीजिए रिस्पॉन्ड किया one, next two, next three, next four, तो आपने जो रिस्पॉन्ड किया वैसे लिख दीजिएगा। उसके बाद आप आंसर की में जाइएगा, उसी क्वेश्चन में देखिएगा कि रियल आंसर क्या है, ठीक है। रियल आंसर मान लीजिए यहाँ पे टू था, तो रियल आंसर आप बस लिख दीजिएगा, रियल आंसर जैसे भी हो एज it is लिख दीजिएगा, two three one two four four, ये रियल आंसर है, ठीक है। अब यहाँ पे आप चेक कर लीजिएगा, अगर दोनों सेम है तो आप सही कर दीजिएगा, दोनों सेम नहीं है तो यहाँ पे गलत कर दीजिएगा, जैसे कि ये ऐसे गलत कर दीजिएगा, दोनों सेम हो तो सही कर, लास्ट में आप चेक कर लीजिए कि कितने सही हैं कितने गलत है। इस प्रकार से आप आसानी से चेक कर सकते हैं, कोई समस्या नहीं, ठीक है बच्चों। तो इस प्रकार से चेक करिए, बाकी कोई समस्या कोई दिक्कत आती है तो आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो को देखने के लिए। जय हिंद, जय भारत, मेरी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको।